आदाब, नमस्कार, सुप्रभात, स्वागत है आपका satyam news web TV में। उत्तर प्रदेश के भदोही जिले की खबरों को लेकर आपके बीच हाजिर हूं मैं नसीर कुरैशी। फटाफट खबरों पर नजर डालें, इससे पहले आप सभी से अपील, अपने आसपास की होने वाली घटना व दुर्घटनाओं को चैनल पर फ्लैश हो रहे नंबरों पर तुरंत बताएं। आज क्या है भदोही जिले की खबरों में, आइए देखिए हमारे साथ। आज शनिवार से सोमवार की सुबह सात बजे तक आंशिक कर्फ्यू रहेगा। आपको बता दें कि शासन ने सप्ताह में पाँच दिन कुछ शर्तों के साथ दुकान खोलने की अनुमति दी है। ऐसे में आज शनिवार व कल रविवार को साप्ताहिक बंदी रहेगी। आवश्यक वस्तुओं को छोड़ सभी दुकानें बंद रहेंगी। इस दौरान भदोही जिले में आंशिक कर्फ्यू जैसे हालात बने रहेंगे। आपको बता दें कि कल शुक्रवार की देर शाम सात बजे से आंशिक कर्फ्यू लग गया है। यह आंशिक कर्फ्यू सोमवार की सुबह सात बजे तक खुलेगा। इस दौरान दो दिन पहले होने वाले साप्ताहिक बंदी के बीच ग्रामीण व नगरीय इलाकों में स्वच्छता अभियान के तहत साफ सफाई व सैनिटाइजेशन का कार्य कराया जाएगा। इस दौरान आवश्यक सेवाओं को छोड़कर सभी दुकान व प्रतिष्ठान बंद रहेंगे। आंशिक कर्फ्यू का पालन कराने के लिए भदोही जिले की सड़कों पर पुलिस भ्रमण करेगी। शुक्रवार को खाद्य सुरक्षा विभाग के अधिकारियों ने गोपीगंज इलाके के खड़हट्टी मोहाल में नकली नमक के बिक्री की सूचना पर एक बार फिर छापेमारी की है। छापेमारी दस्ता में शामिल मुख्य खाद्य सुरक्षा अधिकारी के नेतृत्व में खाद्य सुरक्षा अधिकारी विनोद वर्मा, जेपी गुप्ता की टीम खड़हट्टी मोहाल के थोक व्यापारी गोपालदास गुप्ता के यहाँ पहुंची थी। छापेमारी से दूसरे व्यापारियों में भी अफरा तफरी फैल गई। कई दुकानदार तो शटर डाउन कर भाग खड़े हुए। इस दौरान एक बड़े नामी गिरामी कंपनी के नाम से मिलते जुलते नमक का अधिकारियों ने सैंपल लिया और उसके लाइसेंस के बारे में भी जांच पड़ताल की। हालांकि लाइसेंस वैध पाया गया। आपको बता दें कि नकली नमक को लेकर काफ़ी दिनों से भदोही जिला सुर्खियां बटोर रहा है और धड़ल्ले से बाजारों में नकली नमक की बिक्री की जा रही है। पिछले कई दिनों से अघोषित विद्युत कटौती, ट्रिपिंग व लो वोल्टेज की समस्याओं से जूझ रहे भदोही वासियों का गुस्सा अब विद्युत विभाग पर फूटने लगा है। आपको बता दें कि विद्युत विभाग के बड़े अधिकारियों पर अब किसी का अंकुश नहीं रह गया है, जिसकी वजह से विभाग पूरी तरह बेलगाम हो चुका है। पिछले कई दिनों से भदोही में विद्युत आपूर्ति व्यवस्था बेपटरी हो चुकी है। इसी को लेकर शुक्रवार को लोगों का गुस्सा फूट पड़ा, जहां लोगों ने भदोही शहर के चौरी रोड बाजार सरदार खान पुराने बस अड्डा के समीप लगे ट्रांसफार्मर के पास पहुंचकर अपना विरोध दर्ज कराया, जहां नगर पालिका के सभासद दानिश सिद्दीकी ने कहा कि इस भीषण गर्मी में विद्युत विभाग पूरी तरह लापरवाह हो चुका है। बाजार सरदार खान, पचभैया, गुलाल तारा, चौरी रोड विद्युत आपूर्ति पूरी तरह चरमरा गई है। व्यवस्था सुधारने की मांग की है। संक्रमण की लहर से टूट चुके भदोही जिले के बेबस मां बाप के लिए सूबे की सरकार ने जिलाधिकारी भदोही आर्यका अखौरी के द्वारा सौगात भेजी है। आर्थिक तंगी के चलते टूट चुके बेटियों के मां बाप को अब घबराने की जरूरत नहीं है। सूबे की सरकार ने मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना के तहत 100 बेटियों की शादी कराने को इक्यावन लाख रुपए का बजट भदोही जिले को दिया है। भदोही की बेटियों के हाथ पीले करने के लिए शुक्रवार को विकास भवन सभागार में सीडीओ की अध्यक्षता में छह विकास खंडों के खंड विकास अधिकारी और सात नगर निकायों के अधिशासी अधिकारियों के साथ बैठक संपन्न हुई है और जोड़ों को चयन को कहा गया है। ग्रामीण इलाकों से खंड विकास अधिकारी व नगर पालिका व नगर पंचायत इलाकों से अधिशासी अधिकारी ऐसे बेटियों की तलाश करेंगे जिनके मां-बाप निर्धन व गरीब हैं। मुख्यमंत्री सामूहिक विवाह योजना के अंतर्गत ऐसे सौ बेटियों के हाथ पीले कराए जाएंगे और उनकी डोली सजाई जाएगी। गोपीगंज इलाके के माधोपुर पावर हाउस के समीप 16 जनवरी को तालाब पर अतिक्रमण के नाम पर 14 परिवारों को बेदखल कर दिया गया था। उसके बाद भदोही जिला प्रशासन द्वारा इन 14 परिवारों को नौधन में जमीन आवंटित कर प्रमाण पत्र भी सौंप दिया गया था, लेकिन जिला प्रशासन के ढुलमुल रवैये के चलते बेघर आवंटियों को अभी तक उस भूमि पर कब्जा नहीं मिल पाया है। ऐसी सूरत में 14 परिवार के लोग खुले आसमान के नीचे या किराए पर रहने को मजबूर हैं। अतिक्रमण के नाम पर जिला प्रशासन ने इन्हें बेघर तो कर दिया गया, लेकिन अब आवंटित भूमि पर कब्जा दिलाने के नाम पर आनाकानी की जा रही है। ऐसे में यह सभी परिवार के लोग किराए का मकान लेकर रहने को मजबूर हैं। कुछ तो आज भी खुले आसमान के नीचे बाग बगीचे में जिंदगी गुजार रहे हैं। गरीब बेसहारा परिवारों ने एक बार फिर जिला प्रशासन से गुहार लगाते हुए आवंटित भूमि पर कब्जा दिलाए जाने की मांग की है।
बदलते मौसम के बीच भदोही जिले में लोग बीमार होना शुरू हो गए हैं, जिसके चलते भदोही के सरकारी अस्पतालों में मरीजों की भीड़ लग रही है। हालांकि काफ़ी समय से ओपीडी सेवा बंद थी, लेकिन जैसे ही सरकारी अस्पतालों की ओपीडी सेवा बहाल हुई, वैसे ही अस्पतालों में मरीजों की भीड़ लगने लगी है। सरकारी अस्पतालों में अधिकतर मरीज डायरिया से संबंधित जैसे उल्टी दस्त से पीड़ित पहुंच रहे हैं। महाराजा चेत सिंह जिला चिकित्सालय ज्ञानपुर के डॉक्टर प्रदीप बिंद के मुताबिक शुक्रवार को 250 मरीजों की पर्ची बनी थी। इनमें अधिकतर डायरिया के मरीज थे, साथ ही कुछ मरीज एलर्जी, सर्दी जुकाम, खांसी, पेट दर्द, मलेरिया व टाइफाइड के शामिल थे। जिला अस्पताल के डॉक्टर ने बदलते मौसम के बीच खान पान पर बेहद सावधानी बरतने की अपील की है। भदोही के विद्युत उपभोक्ताओं के लिए एक खुशखबरी है। अब घंटों लाइन में खड़े होकर आपको बिजली बिल जमा करने की जरूरत नहीं है। अब मीटर रीडर ही आपकी बिजली का बिल आपके दरवाजे पर ही जमा कर देंगे। ऐसी ही तैयारियों को लेकर शुक्रवार को भदोही शहर के पायल टाकीज पर विद्युत विभाग के मीटर सुपरवाइजर अफाक अहमद ने मीटर रीडरों को ट्रेनिंग दी और उनकी तैयारियों का जायजा लिया। सुपरवाइजर आफाक अहमद ने बताया कि विद्युत विभाग ने अपने उपभोक्ताओं को बड़ी राहत दी है। अब मीटर रीडर दरवाजे पर पहुंचेगा, बिल निकालेगा और अगर आप चाहेंगे तो आपका बिल आपके दरवाजे पर जमा हो जाएगा। विद्युत उपभोक्ताओं के लिए यह अच्छी खबर है। भदोही जिले के गंगा घाटों पर बने पीपा पुलों को 30 जून से बंद कर दिया जाएगा। आपको बता दें कि रामपुर, डेंगुरपुर, धनतुलसी गंगा घाटों पर बड़ी संख्या में ग्रामीण जनता पीपा पुल से आवागमन करती है। इस संबंध में लोक निर्माण विभाग के अधिशासी अभियंता हीरामणि वर्मा ने बताया कि 30 जून से पीपा पुल को बंद कर दिया जाएगा। उन्होंने बताया कि बड़ी संख्या में ग्रामीण जनता इन पीपा पुलों से आवागमन करती है, ऐसे में इनके आवागमन का पूरा ख्याल रखा जाएगा। बारिश के हिसाब से निर्णय लिया जाएगा। हालांकि उन्होंने बताया कि 30 जून से पीपा पुल को बंद कर दिया जाएगा। अक्टूबर या माघ मेले से पहले आवागमन के लिए पीपा पुल को पुनः चालू कर दिया जाएगा। भदोही नगरपालिका इलाके के कुसियरा मोहल्ले में पाइपलाइन बिछाने को लेकर इंटरलॉकिंग सड़क को उखाड़ दिया गया था। जनवरी माह से अब तक यह इंटरलॉकिंग सड़क जस की तस खोदकर पड़ी हुई है। सीवर पाइपलाइन भी डाल दिया गया है, उसके बाद मिट्टी डालकर उसी तरह सड़क को छोड़ दिया गया है। अब यही सड़क मोहल्ले वासियों के लिए फजीहत बन गई है। शुक्रवार को मोहल्ले के ही किशन सेठ, राजकुमार सेठ, रमन यादव, पप्पू शर्मा, मेहीलाल विश्वकर्मा, शरद दुबे जैसे मोहल्ले वासियों ने प्रदर्शन करते हुए कहा कि खोद कर छोड़ी गई इंटरलॉकिंग सड़क हल्की सी बारिश में भी मुसीबत बन जाती है। आक्रोशित मोहल्ले वासियों ने प्रदर्शन भी किया है। कहा कि आए दिन लोग गिरकर चोटिल भी हो रहे हैं। सड़क को खोदकर छोड़े लगभग छह माह से अधिक का समय बीत चुका है, लेकिन मोहल्ले वासियों की इस समस्या पर नगर पालिका भदोही के जिम्मेदार ध्यान नहीं दे रहे हैं। भदोही कोतवाली इलाके के डुडवा धर्मपुरी निवासी बशीर अहमद ने जिला अधिकारी को संबोधित एक पत्र एडीएम भदोही को सौंपते हुए आरोप लगाया है कि उसकी भूमि पर जबरन गांव के ही सलामत उर्फ गुड्डू नामक व्यक्ति नींव खोदकर कब्जा कर रहा है। कहा कि सलामत उर्फ गुड्डू के परिवार वाले लाठी डंडा के बल पर उसकी भूमि पर अवैध कब्जा कर निर्माण करना चाह रहे हैं। विरोध करने पर परिवार के सभी लोग दरवाजे पर चढ़ जाते हैं और गाली गलौज करते हुए मारने पीटने की धमकी दे रहे हैं। प्रार्थना पत्र देते हुए डुडवा धर्मपुरी निवासी बशीर अहमद ने भदोही जिले के आला अफसरों से इंसाफ की गुहार लगाई है। अवैध कमाई व ग्रामीणों से अवैध वसूली की नीयत से एक संविदा लाइनमैन की बेहूदी करतूत सामने आई है। ऐसी ही कुछ शिकायत है भदोही विकासखंड के पिपरिस महावीरपुर महादेवा से, जहां गांव के योगेंद्र गुप्ता, संदीप, सुरेंद्र, मनोहर, सलमान, अजीम, विनोद, मुलायम आदि ग्रामीणों का आरोप है सुविधा शुल्क के चक्कर में गांव में तैनात संविदा लाइनमैन जानबूझकर ट्रांसफार्मर से इलाके की विद्युत आपूर्ति ठप कर देता है। जब ग्रामीणों द्वारा चंदा वसूल कर दिया जाता है तब विद्युत कर्मी द्वारा विद्युत आपूर्ति को ठीक किया जाता है। लाइनमैन के इस बेहूदी करतूत से पिपरिस के महावीरपुर महादेवा के ग्रामीण बेहद परेशान हैं। पुलिस अधीक्षक रामबदन सिंह के निर्देश पर अपराधों पर अंकुश लगाए जाने के निर्देश पर भदोही जिले की अलग अलग थानों की पुलिस ने शुक्रवार को कुल सत्रह लोगों को शांति भंग के आशंका में गिरफ्तार किया है। कोइरौना थाने के उप निरीक्षक राम बहादुर राय ने दो लोगों को, भदोही कोतवाली के उप निरीक्षक राजेंद्र सिंह ने जलालपुर से एक तथा पीआरबी द्वारा दो लोगों को, इसी तरह औराई के उप निरीक्षक प्रमोद कुमार यादव द्वारा त्रिलोकपुर से छह, सुरियामा थाने के उप निरीक्षक नेमतुल्ला ने इलाके के ताल सुपैला से तथा उप निरीक्षक श्री प्रकाश सिंह ने बैरी परवा से एक, ज्ञानपुर कोतवाली के उप निरीक्षक राणा प्रताप सिंह द्वारा सरई रजपूतानी से तीन लोगों को गिरफ्तार किया है।
विद्युत विभाग की लापरवाही से आए दिन हादसे हो रहे हैं, बावजूद विद्युत विभाग पूरी तरह लापरवाह बना बैठा है। एक और हैरान करने वाला मामला प्रकाश में आया है सुरियावा बाजार से, जहां विद्युत विभाग द्वारा लगाया गया विद्युत तार पूरी तरह जर्जर हो गया है। इलाके के शैलेश सिंह बताते हैं कि मेंटेनेंस के नाम पर लाखों हजारों रुपए खर्च किए जा रहे हैं, लेकिन हकीकत यह है कि सुरियावा बाजार में ऐसे जर्जर विद्युत तार भी हैं जहां 20 मीटर में 20 जोड़ हैं। शुक्रवार को ऐसा ही एक जर्जर विद्युत तार टूटकर गिर गया। संयोग अच्छा था कि कोई हादसा नहीं हुआ, अन्यथा बड़ी घटना हो सकती थी। आसपास के लोगों ने तार टूटकर गिरने की सूचना विभाग को दी, जहां एक बार फिर टूटे हुए तार को जोड़कर खाना पूर्ति कर ली गई। भदोही जिले के चौरी निवासी मशहूर शायर फैजान वहीदी को वर्ल्ड रिकॉर्ड मुशायरे में शामिल होने का न्योता मिला है। शायर फैजान वहीदी को India book of world record के मुशायरे में मिले इस न्योते से उनके करीबियों व शायरों में खुशी का माहौल देखा गया। भदोही जिले के चौरी निवासी फैजान वहीदी अपनी शायरी के लिए देश में मशहूर हैं। अब तक 500 से ज़्यादा मुशायरे के कार्यक्रम में फैजान वहीदी शिरकत कर चुके हैं। आपको बता दें कि इस कार्यक्रम में देश के मशहूर शायर भी शिरकत कर रहे हैं। शुक्रवार को गोपीगंज स्थित कांग्रेस कमेटी के कैंप कार्यालय पर एक प्रेस वार्ता आयोजित कर पूर्व विधायक योगेश मिश्रा ने केंद्र की मोदी सरकार पर बड़ा आरोप लगाया है। कहा कि संक्रमण मामले में भाजपा की सरकार पूरी तरह विफल है। लोगों को उनके ही हाल पर छोड़ दिया गया है। एक तरफ लोग संक्रमित हो रहे थे, वहीं दूसरी तरफ मोदी सरकार वैक्सीन को निर्यात करने में व्यस्त रही। पत्रकार वार्ता के बाद कांग्रेस के जिला अध्यक्ष महबूब खान ने राष्ट्रपति को संबोधित एक पत्र कलेक्ट्रेट में भी सौंपा है। गोपीगंज पुलिस ने शुक्रवार को सड़कों पर यातायात नियमों का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों के खिलाफ अभियान चलाया। गोपीगंज के सब इंस्पेक्टर विनोद कुमार प्रधान के नेतृत्व में बगैर हेलमेट, बगैर मास्क सहित यातायात नियमों का उल्लंघन करने वाले वाहन चालकों के खिलाफ अभियान चलाया है, जिसमें 30 वाहनों का चालान किया गया। साथ ही पाँच हजार पाँच सौ रुपया सम्मन शुल्क भी वसूला गया है।
वर्षों से बदहाल पड़ी भदोही जिले के जंगीगंज धनतुलसी मुख्य मार्ग का निर्माण कार्य शुरू हो गया है। अब जल्द ही क्षेत्र की इस जर्जर सड़क से राहगीरों को निजात मिल जाएगी। आपको बता दें कि जंगीगंज धनतुलसी मार्ग पर हमेशा राहगीरों का दबाव रहता है। कई सालों से जर्जर पड़ी यह सड़क पूरी तरह जर्जर हो चुकी थी। जगह जगह गड्ढों से राहगीर गिरकर चोटिल हो रहे थे। इस जर्जर सड़क के निर्माण की काफी दिनों से मांग की जा रही थी। भदोही जनपद अनलॉक होने के बाद इस सड़क को सही कराने में विभाग जुट गया है। ऐसे में अब राहगीरों को जर्जर सड़क से छुटकारा मिल जाएगा। चुनाव ड्यूटी के दौरान संक्रमण की जद में आकर मौत की नींद सोने वाले शिक्षा कर्मियों के परिजनों को सरकारी नौकरी और एक करोड़ रुपए देने की मांग करते हुए आम आदमी पार्टी ने भदोही जिले के मोड़ डुडवा धर्मपुरी में एक प्रेस वार्ता की। इस दौरान आम आदमी पार्टी के भदोही जिला अध्यक्ष मनोज गुप्ता ने चुनाव ड्यूटी के दौरान संक्रमण की चपेट में आकर मौत की नींद सो चुके शिक्षा कर्मियों के परिवार वालों के भावनाओं से सूबे की सरकार खेलना बंद करे। जिलाध्यक्ष ने कहा कि सरकार ऐसे शिक्षा कर्मियों के परिवार के किसी एक सदस्य को सरकारी नौकरी देने के साथ ही साथ एक करोड़ रुपए का मुआवजा भी दे। कहा कि सूबे की सरकार के जिद के आगे राज्य निर्वाचन आयोग की लापरवाही के कारण कई शिक्षा मित्र, आशा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता आदि की मौत हो चुकी है और उनके परिवार के लोग सांसों के लिए आज भी संघर्ष कर रहे हैं। भदोही जिले में शुक्रवार को मात्र पाँच नए मरीज मिले हैं, जबकि 25 स्वस्थ हुए हैं। एक मरीज की मौत हुई है। 15 मरीज भदोही के एल टू अस्पताल में अपना इलाज करा रहे हैं। 102 एक्टिव केस बचे हैं, चौरासी होम आइसोलेशन में हैं। इसी तरह भदोही जिले में शुक्रवार को वैक्सीनेशन को लेकर भी लोगों में गजब का उत्साह देखा गया। भदोही विकासखंड के ग्राम सभा नेवादा कला के प्राइमरी पाठशाला में कैंप लगाकर छिहत्तर लोगों का टीका लगाया गया। इस दौरान ग्राम सभा के प्रधान दिनेश पाठक, एएनएम गीता पाल, आशा बहुएं उर्मिला सिंह, लक्ष्मी सिंह, रीना सरोज व आंगनबाड़ी नीतू यादव, मोहिनी गौतम मौजूद रही। आपको बता दें कि ग्राम प्रधान दिनेश पाठक द्वारा पिछले कई दिनों से वैक्सीन की जागरूकता को लेकर ग्राम सभा में अभियान चलाया जा रहा था। satyamnewswebtv पर आप रोजाना पाते हैं शहर, गांव, गली, मोहल्ले की हर छोटी बड़ी खबर। इसमें ऐसे तमाम जागरूक दर्शकों की भी अहम भूमिका है जो अपने क्षेत्र इलाकों की होने वाली खबरों को हमारे टीम को बताते हैं। ऐसे हम उनका आभार व्यक्त करते हैं। satyamnews ऐसे लोगों का नाम पता भी गुप्त रखता है।
आप भी बनिए अपने इलाके के जागरूक नागरिक और मिलाइए हमारी टीम को फ़ोन। हमारा नंबर चैनल पर लगातार फ्लैश हो रहा है। आज के लिए बस इतना ही। आइए अब जानते हैं आज क्या कुछ है ज्ञानी पंडित जी में। आज 5 जून 1972 को विश्व पर्यावरण दिवस की शुरुआत संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा आयोजित विश्व पर्यावरण सम्मेलन से हुई थी। ज्ञानी पंडित जी के बाद अब हमारी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार, आदाब।